क्या हो गया अगर रात में आठ से दस रोटी बच जाए तो? आज हम इन्हीं रोटियों को बहुत ही बढ़िया से इस्तेमाल करेंगे और ऐसी रेसिपी बनाकर तैयार करेंगे कि सब लोग उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे। तो झटपट से रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने किचन में आके देखा तो मैंने देखा कि आठ से दस रोटियाँ बच ही गई है। तभी मुझे मेरी एक सिंधी फ्रेंड की याद आ गई जो बचपन में अपने लिए लंच लेकर आती थी और हम लोग उसका लंच बहुत ही चाव से खाते थे। तो मैंने सोचा कि आज उसी की रेसिपी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई में मैंने यहाँ पर थोड़ा ऑयल डाला है, साथ ही साथ थोड़ा सा जीरा भी डाल दिया है और थोड़ी सी यहाँ पर मैंने सरसों भी डाल दी है जो काली वाली होती है, बस वही मैंने इस्तेमाल की है। और इसी के साथ में मैंने यहाँ पर कड़ी पत्ते का इस्तेमाल किया है और एक बारीक कटे हुए प्याज का भी इस्तेमाल किया है। अब इन सारी चीज़ों को जो है मैं अच्छे से भून लूँगी और इसी में ऐड करूँगी मैं थोड़ी सी हरी मिर्ची। और हरी मिर्ची और इन सबको अच्छे से भुनने देते हैं। तब तक आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये मेरा प्यारा सा जो वीडियो है वो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका थैंक्स कर सकूँ। पिछला थैंक्स जाता है समेशता कुमारी जी को झारखंड से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ इस तरीके से लच्छे वाले ये जो शिमला मिर्च है उनको काट के रखा है और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर टमाटर को भी लंबा कट करके रखा है। आप चाहे तो इनके छोटे छोटे पीसेस में भी काट कर डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से भून लेंगे और साथ ही साथ आप मुझे ये भी कमेंट करके बता दीजिए कि आप अपने घर पर रोटी का किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं अगर वो बच जाए तो। तो यहाँ पर अब मसाले की बारी आती है, जहाँ मैंने सबसे पहले थोड़ी लाल मिर्च, थोड़ा नमक, साथ ही साथ थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और थोड़ी सी हल्दी डाली है। अब इनके ऊपर थोड़ा सा हम पानी ऐड कर देंगे और इन सारे मसालों को जो है अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए बहुत ही जल्दी ये जो हमारी रेसिपी है वो बनकर तैयार हो जाएगी, क्योंकि Bachi हुई रोटी से हम बहुत ही जल्दी और इंस्टेंट वाली रेसिपी बना रही हैं जिसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। और ये देख सकते हैं कि हमारे ये जो मसाले हैं वो लगभग पककर तैयार हो गए हैं। अब हम इनमें डालेंगे हमारी बची हुई रोटियाँ। आठ से दस रोटी मेरी बच गई थी तो मैंने सोचा कि इसी तरीके से रेसिपी बनाकर तैयार की जाए। हालांकि मैंने पहले भी बनाई है, घर वालों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। और अब हम इसमें लगभग दो कटोरी के करीब पानी का इस्तेमाल करेंगे। अगर रोटी कम है तो आप थोड़ी कम क्वांटिटी में भी पानी डाल दीजिए। जैसे ही इसमें पानी डल जाए इसको हम ढक्कन लगाकर बंद कर देंगे। अगर आपके पास कुकर है तो कुकर में भी आप दो विसल से इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर लगभग दो चार मिनट हो चुके हैं और इसमें जो है अच्छे से बॉयल भी आ गया है और एक दो मिनट आप चाहे तो इसको और पका सकते हैं। अब एक कड़छी की मदद से इन सारी रोटी को जो है कुछ इस तरीके से कड़छी की मदद से ही तोड़ लीजिए।
और ये बहुत ही आसानी से छोटे छोटे पीसेस में कट हो जाएगी क्योंकि ये रोटी जो है वो पूरे तरीके से गल चुकी है। और बेस्ट पार्ट ये है कि आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं, चाहे तो इसे आप केचप के साथ में खा सकते हैं या फिर दही। ऊपर से थोड़ा सा ये जो पनीर है वो स्प्रिंकल कर दीजिए। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और भी ढेर सारी स्पाइसेस आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन रोटी को इस तरीके से अगर खाओगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो चलिए मैं आपको इसका फाइनल लुक भी दिखा देती हूँ। और आप चाहे तो इसमें कॉर्न्स भी डाल सकते हैं या फिर ऊपर से कच्चा प्याज भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, जो आपका मन करे, लेकिन रोटी का इस तरीके से इस्तेमाल बहुत ही बढ़िया रहता है। तो इसको फटाफट से अब हम एक प्लेट में डाल लेते हैं और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो क्या आपने भी कभी इस तरीके से रोटी का अपने घर पर इस्तेमाल किया है? क्या आप भी इसी तरीके से रोटी को बनाते हैं? तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और ये है इसका फाइनल लुक। तो चलो मुझसे तो अब इंतज़ार नहीं हो रहा है, मैं तो इसको झटपट से खा लेती हूँ। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Bye bye.